वर्ल्ड वाइट फेमस जलिक में जिस तरह से हजारों की तादात में मरी हुई मचलियां पाई गई हैं उससे काफी ज़दा पैनिक आसपास हो गया है और फिलहाल आपको अपडेट बता देंगे क्यूंकि जिस तरह से जो मरी हुई मचलियों की बॉड़ी पानी में तैर रही हैं बहुत ज़दा स्मेल भी आसपास हो चुका है लोकल्स परिशान है और ऐसा क्यूं हुआ है अभी तक यह तस्वीर साफ तो नहीं हुई है पर LCMA डिपार्टमेंट के जो ओफिशल्स हैं वहां पर पहुंचे और इंवस्टिगेशन जब टीम ने किया इनिशल इंवस्टिगेशन में पता चला है कि टेंप्रेचर की वज़े से टेंप्रेट का आपमान जो बड़ा है उसकी वज़े से हो सकता है कि ऐसा हुआ हो और क्या कुछ कहना है उनका इस वीडियो में देखिए यह एक एनिवल एफ करता है तो जो वाटर कॉलम होता है उसका टेंपरेचर चेंज होता रहता है तो उसमें यह हो सकता है बाकी इसमें पैनिक करने की कोई जुरत नहीं है और हमारी टीम इसको देख रही है एक्जैमन कर लिए और पूरी एक हम साइंटिविक रिपोर्ट दो तीन दिन में हम आदे लोगों का दावा है जैसा मैंने पहले बताया थर्मल स्ट्रेटिफिकेशन की वज़े से है दूसरा यह है कि जो लोग बताते हैं पुलूशन लोड काफी कम हो चुका है डल पे और जो हमारा एक्चुली अगर कुछ लोग यह बोल रहे थे इसमें ऑक्सिजन की कमी है बट हमारा जो डियो लेवल है डिस्ट्रेटिफिकेशन लेवल वो हम डिस्पिले भी करते हैं काफी सारे जगह पे वो छे से एबो हैं मेक्सिम लेक पे तो इसको प्रॉपरली हम एक्जैमेन तब भी कर रहे हैं इसके अलावा भी जो प्लिमनेरी हमने मैंने बताया कि थर्म ली रिपोर्ट दे देंगे सर्फ पिछले साल भी ऐसा ही मुनाजर नजर आया था मगर इस तैदाद में नुपसानात नहीं होता आपको नहीं लगता कि एथारिटीज और अडिमिस्टेशन हायर अथारिटीज को उस वक्ट कोई अग्दामाद लेने चाहिए थे यह यह एन लेवल रिसीट हो जाएगी दो गेट्स हमारे बंद है अबी जो गव कदल वाला और वामुशी बाग वाला गेट बंद है बागी गेट्स ओपन है जो हमारा फटेकदल कंड्यूट है वो भी खुला हुआ है नाले अमेर्खान खुला हुआ है जो ही जहलिम की लेवल जा रहा है उसमें डिन एनलिस के लिए बेजा जा रहा है और हमने वो जो और भी डिपार्ट और जी मुतलिक का जो स्कॉस्ट है या उनके जो फिश्रीज के डिपार्टमेंट है उनसे शेर की है इंफोर्मेशन तो ऐसा पैनिक करने की कोई जूरत नहीं है यह एक एन्वल फेर है थर्मल स्ट्रेटिफिकेशन जैसा मैंने पता बदा उस हो जासे हो